आज मैं आपको एक ऐसा रेमेडी शेयर करने वाली हूँ जिसे यूज़ करने के बाद आपके बाल चाहे जितने भी ज़्यादा सफ़ेद हो गए हैं, प्री मेच्योर ग्रेइंग हेयर प्रॉब्लम्स चल रहे हैं, तो वो सारे प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगे, बाल वापस काले हो जाएंगे। फ्रेंड्स, ये सिर्फ कहने के लिए नहीं है, ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। इनफैक्ट ये कहा जा सकता है कि आपको कोई डाई यूज़ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कोई भी कलर यूज़ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अगर आप इस रेमेडी को प्रॉपरली यूज़ करते हैं तो विद इन वन वीक आप देखेंगे कि आपके जो सफ़ेद बाल थे वो वापस काले हो चुके हैं। फ्रेंड्स, इतना ज़्यादा ये कारगर है एंड ये मैं बहुत सारे लोगों पर यूज़ करा चुकी हूँ। आप एक बार यकीन ना हो ना तो यूज़ करके देख लेना, ठीक है फ्रेंड्स। ये तेल जो है ना, जी हाँ, ये ऑयल के रूप में ही होगा, बट अगर आप इसे अप्लाई करते हैं अपने बालों पर तो चाहे जितने भी ज़्यादा आपके बाल सफ़ेद हो गए हैं वो वापस काले हो जाएंगे। एंड इसके साथ साथ और भी बेनिफिट्स हैं, आपके बालों को घना बनाने में भी मदद करता है, बालों को झड़ने से भी रोकने में मदद करता है एंड बाल बहुत तेज़ी से लंबे भी होते हैं। तो अगर आपको सफ़ेद बालों को ठीक करने के साथ साथ अगर आपके बालों को बिल्कुल परफेक्ट बनाना है, लंबा काला घना, तो बस आप इसे प्रिपेयर करके रख लीजिए, सालों तक ये ख़राब नहीं होने वाला है। इसे यूज़ करते जाइए, आपके जितने ज़्यादा भी सफ़ेद बाल हो गए हैं वो वापस काले हो जाएंगे। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमें ग्लास कंटेनर लेना है एंड इसके बाद यहाँ पर हमें डालना है सरसों का तेल। अब यहाँ पर हमें डालना है भृंगराज पाउडर। फ्रेंड्स, आपको भृंगराज पत्तियाँ यूज़ नहीं करनी है, सारी चीज़ें आपको पाउडर फॉर्म में यूज़ करना है, ठीक है फ्रेंड्स। भृंगराज पाउडर ऑनलाइन भी इजीली मिल जाता है, ऑफलाइन भी ग्रोसरी स्टोर में बहुत इजीली मिल जाता है। अगला इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा आंवला पाउडर। फ्रेंड्स, अगर आपके पास साबुत आंवला है तो उसे आप मिक्सी में पीस लीजिए, ये पाउडर फॉर्म में आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप डालिएगा। इन सारी चीज़ों का मात्रा हमें सेम लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। मैंने एक चम्मच भृंगराज पाउडर लिया था तो यहाँ पर एक चम्मच हमें लेना होगा आंवला पाउडर। अगला इंग्रेडिएंट हमें चाहिए होगा फेनुग्रीक सीड। मेथी दाना का जो पाउडर होता है ये हमारे बालों के लिए इतना ज़्यादा वर्क करता है ना, मैं क्या ही एक्सप्लेन करूँ यार। आप गूगल कर लेना या फिर सीधे यूज़ करना स्टार्ट कर दो, आप कहीं सर्च करने का ज़रूरत नहीं है। ये हमारे बालों के लिए रामबाण जैसे वर्क करता है। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें डालनी है एंड लास्ट में हमें यहाँ पर डालना है जटामांसी। जटामांसी एक तरह का जड़ होता है जो कि संत के जो जट, जटाएँ होती है ना, सेम वैसे ही दिखाई पड़ता है एंड ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है। अगर आपको नहीं पता है तो एक बार आप गूगल कर लीजिए, इतने सारे आपको बेनिफिट्स देखने को मिलेंगे कि आप गिन नहीं पाएंगे। फ्रेंड्स, ये हमारे सफ़ेद बालों को वापस काला बनाने में मदद करता है, बालों को दोबारा उगाने में मदद करता है, बालों को झड़ने से रोकने में मदद करता है, बालों को सिल्की बनाने में मदद करता है। इतने सारे बेनिफिट्स हैं, आप बस इसे यूज़ करना स्टार्ट कर दो यार, ये कहीं से भी कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं देता है। तो सिंपली आपको तीन से चार ये जड़ ले लेना है एंड उसके बाद आपको थोड़ा सा इसे मुट्ठी में दबा करके चूरा बना लेना है, ठीक है फ्रेंड्स। ये कम्प्लीटली इसे चूर्ण नहीं करना है, बस आप इसके चूरा बना लीजिए एंड यहाँ पर कंटेनर में डाल दीजिए। बस इतना ही इंग्रेडिएंट हमें इस पर डालना है एंड इन सारी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से सेक कीजिए एंड कम से कम चौदह से पंद्रह दिन के लिए आप इसे तेज़ धूप में रखिए। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ ग्लास कंटेनर का ही यूज़ करना है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर आप प्लास्टिक कंटेनर का यूज़ करते हैं तो फ्रेंड्स लगातार पंद्रह दिनों तक हीट मिलने के कारण उसमें जो भी टॉक्सिन्स होंगे वो इस ऑयल में भी आ जाएंगे, जो कि हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल होगा। तो आप प्लीज़ ग्लास कंटेनर का ही यूज़ कीजिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। चौदह से पंद्रह दिन तक लगातार धूप में रखने के बाद अगला स्टेप में हमें लेना है कोई भी बर्तन, कढ़ाई हो या फिर कोई भी बर्तन आप ले लीजिए एंड इसे गैस के फ्लेम पर रखिए एंड इस कढ़ाई में आपको इस ऑयल को डाल देना है एंड इसे अच्छे से आपको पकाना है। फ्रेंड्स ध्यान ये रखना है कि आपका जो गैस का फ्लेम होगा ना वो बहुत कम होना चाहिए, बहुत ज़्यादा कम, ठीक है फ्रेंड्स। बस इस पर थोड़ा सा बबल आना स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप बर्नर ऑफ कर दीजिए। बस ये ऑयल हमारा बनकर रेडी हो गया है। यही ऑयल हमें यूज़ करना है एंड इसे यूज़ करने का भी एक प्रॉपर तरीका है। ये जो ऑयल बनकर रेडी हुआ है ना फ्रेंड्स, ये हमारे बालों के लिए इतना ज़्यादा वर्क करेगा कि आपको कोई डाई यूज़ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, कोई भी केमिकल युक्त कलर यूज़ करने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। बस आप इसे सेम वही कंटेनर में, ग्लास के कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए, ये सालों तक ख़राब नहीं होने वाला है। तो अब हम बात करते हैं कि इसे कैसे यूज़ करना है। इसे यूज़ करना बिल्कुल आसान है। जैसे आप हेयर ऑयलिंग करते हैं ना, सेम वैसे ही आपको करना है, बट स्पेशली आपको फोकस करना है रूट्स पर, ठीक है। जब रूट्स पर फोकस इसलिए करना है क्योंकि आपने ये नोटिस किया होगा कि जब भी समय से पहले बाल सफ़ेद होते हैं तो रूट्स से ही स्टार्ट होते हैं सफ़ेद होना, तो इसलिए हमें रूट्स पर ही वर्क करना है एंड लेंथ पर भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, इससे कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। एंड फ्रेंड्स अब बहुत सारे लोगों को ना ये क्वेश्चन होगा कि हमें तो मस्टर्ड ऑयल बिल्कुल भी सुटेबल नहीं होता है, क्या हम दूसरा ऑयल यूज़ कर सकते हैं? हाँ, आप नारियल का तेल यूज़ कर सकते हैं या फिर तिल का तेल यूज़ कर सकते हैं, बट कोल्ड प्रेस्ड होना चाहिए एंड प्योर होना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स, तभी ये हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट दे पाएगा। तो आपको इसे बिल्कुल अच्छे से अप्लाई कर लेना है एंड हेयर वॉश कर लेना है। वीक में सिर्फ दो या तीन दिन आप इस ऑयल को यूज़ कर लीजिए, आपके बाल धीरे धीरे बहुत सिल्की हो जाएंगे, बहुत सॉफ्ट हो जाएंगे एंड बाल बहुत काले हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स I think मैंने सारा चीज़ आपको क्लियरली बता दिया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।